नमस्कार, वनइंडिया में आपका स्वागत है। मेरा नाम अविनाश है। जब आप एक हाथ से छक्का मार सकते हैं तो दूसरा हाथ क्यों लगाना? शायद Rishabh Pant को ये बात कही जाए तो गलत नहीं होगा। दुनिया में ऐसे कई बल्लेबाज हैं दो पैच दुनिया में ऐसे कई बल्लेबाज हैं जो दोनों हाथों से लंबे लंबे छक्के लगाते हैं, पर हमारे भारत के धुरंधर विकेटकीपर Rishabh Pant को दोनों हाथों की जरूरत नहीं पड़ती और एक हाथ से ही कमाल का स्टाइलिश छक्का लगाते हैं। जी हां, Rishabh Pant ने सैंतालीसवें ओवर में ये कमाल का काम किया था। Tom curran गेंदबाजी कर रहे थे और Rishabh Pant को उन्होंने बाहर की तरफ एक फुल टॉस गेंद फेंकी। Rishabh Pant ने पहले से ही गेंद की लंबाई को भांप लिया था, लिहाजा उन्होंने काफी पीछे से बैकलिफ्ट लिया और गेंद तक पहुंचने की कोशिश में पूरा बल्ला चला दिया। बल्ला चलाते वक्त उन्होंने हल्के से एंगल बनाया और कट लगाया। गेंद सीमा रेखा के बाहर छह रनों के लिए चली गई और इस तरह Rishabh Pant ने लगाया एक हाथ से लंबा छक्का। ये Rishabh Pant की पारी का सातवां छक्का था। हालांकि इसी ओवर में Rishabh Pant आउट भी हो गए। Tom curran ने ही उनका विकेट लिया, पर जाने से पहले उन्होंने बोर्ड पर सतहत्तर रन लगा दिए थे। लिहाजा 40 गेंदों का सामना करते हुए Rishabh Pant ने 77 रनों की पारी खेली। इस दौरान तीन चौके और सात छक्के उन्होंने लगाए। आपको बता दें, भारत और England के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा मुकाबला पुणे के मैदान पर खेला जा रहा है। इस मैच में England की टीम के कप्तान जोस बटलर ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करते हुए टीम India ने KL Rahul के शतक, कप्तान कोहली, Rishabh Pant के अर्धशतकीय पारी के दम पर छह विकेट खोकर 336 रन बनाए थे और England को जीत के लिए तीन सौ सैंतीस रनों का टारगेट दिया था। जवाब में जॉनी बेयरस्टो ने शानदार शतक लगाया, जबकि बेन स्टोक्स निन्यानवे रन बनाकर आउट हुए। इस दौरान उन्होंने 10 छक्के भी लगाए। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया के साथ।